ओम सिरी गनी सायनमा दोस्तू समधान ही समधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 अगस्त रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मेंस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेस के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको क्याम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ साथ कोई प्रत्यासित आये या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आये का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाग में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दें अपनी रचनात्मक्ता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कार चमता से दूसरों को आज आप प्रबावित करेंगे कार चेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनल आप भी आज आपको हो सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार इस्तित्यां तनावपूर्ण हो सकती हैं जिसकी वज़े से घर में बिखराव का माहूल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने क पूर्ण प्रियास करते हुए माता-पिता से सम्मंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं जैसे आपके भाई-बेहन माता-पिता या पडोसी उन्हें सांते प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगे रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूर कार्य भर की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी नकारात्मक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी लव लाइट के शिरेनी वाली है दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारत्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पानी की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साती सात नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आजगा दिन अच्छा रहेगा विध्यार् आज आपको प्राप्त हो सकती है साती सात जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का सुक मिल सकता है आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्दी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है दोस्तो समय आज का आपको सरकारी छित्र में काफी फाइदा होगा आपको अपने कामों के लिये श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अधिकता रहेगी शावधन रहे दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संभन्दित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संभन्दित समस्यां उत्पन होने पर समय से उपचार कराना ब यच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वहयाम करें स्वस्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद तामे के बर्तन, लाल वस्त्र, गेहूं, गुड, लाल इन में से किसी भी चींज का दान आप भगवान शुरदेव के समर्ण करते हुए अवश्य करें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुरदेव के अशिरवाद से आपको वश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा और आपके समस्त कार रहें बहुत यासनी से बनते चले लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशुरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद